नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
अब आइए कुछ और प्रश्न हम देख लें जो कि यहाँ पे क्षेत्रमिति के अनुप्रयोगों पर आधारित है। और प्रश्न कुछ इस प्रकार से है कि किसी मंदिर के खंभे बेलन आकार हैं। यदि प्रत्येक खंभे का आधार 20 सेंटीमीटर त्रिज्या का एक वृत्तीय क्षेत्र है और ऊंचाई 10 सेंटीमीटर है, तो हमें प्रत्येक खंभे के लिए बताया गया कि जो उसके आधार की त्रिज्या है वो 20 सेंटीमीटर है और ऊंचाई जो है वो 10 सेंटीमीटर है। और ऐसे कितने खंभे बनाए गए? कुल 14 खंभे बनाए गए। तो कितनी कंक्रीट मिश्रण की आवश्यकता होगी? तो सबसे पहले तो हम ये समझें कि यहाँ पे जो हम कंक्रीट मिश्रण लगा रहे हैं वो कहाँ पे लगेगा। इन पूरे पूरे खंभों को हम कंक्रीट मिश्रण से ही बना रहे हैं, यानी कि प्रत्येक खंभे का आयतन हमें ये बताएगा कि हमें कितना कंक्रीट मिश्रण चाहिए एक खंभे के लिए। और फिर जब हम उसे 14 से गुना कर देंगे तो हमें कुल कंक्रीट मिश्रण, मिश्रण की आवश्यकता कितनी होगी ये पता चल जाएगा। तो हम यहाँ पे आइए लिख लेते हैं कंक्रीट, कंक्रीट मिश्रण की मात्रा। तो कंक्रीट मिश्रण की मात्रा हो जाएगी 14 गुना प्रत्येक, प्रत्येक खंबे का आयतन, खंबे का। और अगर मैं यहाँ पे प्रत्येक खंबे के आयतन की बात करूं तो वो कितना हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर एच। और यहाँ पे आइए अब हम मान लिख लें, तो पाई का मान है बाईस बटा सात, आर के अगर मान की बात करें तो 20 हो जाएगा।
और एच जो कि ऊंचाई है वो दस हो जाएगी। तो सात और ये दो हो गया और यहाँ पे अगर हम इसे हल करेंगे तो कितना आ जाएगा? बाईस गुना आठ हजार। तो यहाँ पे हजार हम अलग लिख लेते हैं और बाईस गुना आठ हो जाएगा एक सौ छिहत्तर। तो इस तरह से हम देखते हैं कि एक लाख छिहत्तर हजार सेंटीमीटर क्यूब घन मात्रक में देखिए आएगा, क्योंकि आयतन की बात की गई है, इतनी मात्रा की मिश्रण, कंक्रीट मिश्रण की आवश्यकता हमें होगी ये चौदह के चौदह खंभे बनाने के लिए। आइए एक और प्रश्न देख लें। और प्रश्न कुछ इस प्रकार से है कि रमजान के एक मेले में भोज्य पदार्थों के एक स्टॉल पर दुकानदार के पास आधार त्रिज्या 15 सेंटीमीटर वाला एक बर्तन था जो 32 सेंटीमीटर की ऊंचाई तक संतरे के जूस से भरा हुआ था। तो यहाँ पे अगर हम बड़े बर्तन की, बड़े बर्तन में जूस की मात्रा निकालें, बड़े बर्तन में जूस की मात्रा निकालें तो वो किस आकार में है? वो बेलन आकार में है। तो जूस की मात्रा जो है वो भी पाई आर स्क्वायर एच से निकल आएगी, जो कि हो जाएगा बाईस बटा सात और गुना कितना हो जाएगा? पंद्रह गुना पंद्रह और ऊंचाई बत्तीस सेंटीमीटर। इसके बाद कह रहे हैं जूस को तीन सेंटीमीटर त्रिज्या वाले बेलन आकार गिलासों में आठ सेंटीमीटर ऊंचाई तक भरकर रुपए तीन प्रति ग्लास की दर से बेचा जाता है। तो यहाँ पे लिखते हैं कि छोटे ग्लास छोटे गिलास का आयतन, तो जो छोटा ग्लास है वो भी बेलन आकार ही है, तो सूत्र तो वही प्रयोग होगा, परंतु जो मान है वो बदल जाएँगे। देखिए पाई का मान तो समान रहेगा। अब क्या बता रहे हैं कि तीन सेंटीमीटर है इसकी त्रिज्या, तो तीन गुना तीन हो गया, और ऊंचाई आठ सेंटीमीटर है। और क्या कह रहे हैं, ऊंचाई तक भरकर आठ सेंटीमीटर ऊंचाई तक भरकर रुपए तीन प्रति ग्लास की दर से बेचा जाता है। जूस को पूरा बेचने पर दुकानदार को कितनी राशि प्राप्त होगी? तो अगर हम यहाँ पे देखें तो राशि, राशि जो प्राप्त होगी, राशि जो प्राप्त होगी वो बराबर हो जाएगी जितने भी जूस के ग्लास होंगे और उसको तीन से गुना कर लें। और जूस के ग्लास हम कैसे निकाल सकते हैं, आइए वो देखें। तो उसके लिए हम क्या करेंगे कि बड़े बर्तन, बड़े बर्तन में जूस, बड़े बर्तन में जूस बराबर हो जाएगा एन गुना प्रत्येक, प्रत्येक छोटे छोटे गिलास में जूस।
क्योंकि आप ये देख रहे हैं कि सब में बराबर जूस भरा जा रहा है तो अगर एन ग्लास है तो एन गुना प्रत्येक ग्लास में जितना जूस है वो बराबर हो जाएगा जो कि कुल जूस है। तो आइए इसमें मान रख देते हैं। तो बाईस बटा सात गुना पंद्रह गुना पंद्रह गुना बत्तीस बराबर हो जाएगा एन गुना बाईस बटा सात गुना तीन गुना तीन गुना आठ। अगर मैं इसको हल करने का प्रयास करूँ और दोनों तरफ़ बाईस बटा सात से भाग दूँ तो देखिए बाईस बटा सात कट गया। दोनों तरफ़ अगर मैं तीन से भाग दे दूँ तो देखिए ये तीन और ये भी कट गया। दोनों तरफ़ अगर मैं आठ से भाग दे दूँ तो ये आठ भी कट गया। तो फलस्वरूप मुझे दाईं तरफ़ तो एन ही मिला, बाईं तरफ़ क्या मिल जाएगा? पंद्रह बटे तीन। तो मैं इसको पाँच लिख लेती हूँ, इसे भी पाँच लिख लेती हूँ और इसे चार लिख लेती हूँ। तो यहाँ पे आइए इसको एक बार बिगाड़ लेते हैं क्योंकि हमने खुद से उसको निकाल लिया है। तो पाँच मैंने पच्चीस चौको सौ तो यानी सौ ग्लास जूस वो निकाल पाएगा और इसलिए कुल राशि हो जाएगी सौ गुना तीन, यानी कि तीन सौ रुपये। तो इसको पूरा ये जूस बेच करके कितने पैसे मिल जाएँगे? तीन सौ रुपये मिल जाएँगे।